प्यारे बच्चों नमस्कार और एक बार पुनः आपका स्वागत है। और आज का जो हमारा टॉपिक है काफ़ी नया टॉपिक है। आ, मेरे ख्याल आप लोगों में से किसी ने इससे पूर्व यह नाम शायद सुना भी ना हो, पॉलीबियस, जो कि 204 से 122 ईस्वी पूर्व में पाश्चात्य विचारक रहे हैं। उनके संबंध में आज हम चर्चा करेंगे। तो वीडियो को प्रारंभ करने से पूर्व मेरा आपसे अनुरोध है कि जिससे पूर्व हम कक्षा का संचालन करते हैं, आप लोग एक बार अपने मित्रों को इसे शेयर कर दें ताकि जो बाकी साथी हैं वो भी इससे जुड़ जाएं और इसका लाभ ले सकें। तो चलिए प्रारंभ करते हैं। सबसे पहले पॉलीबियस का जीवन परिचय देखते हैं। काफ़ी छोटा टॉपिक है और मेरा ख्याल एक ही दिन में हम इसको समाप्त कर लेंगे, क्योंकि पॉलीबियस के मिश्रित संविधान की व्यवस्था ही आपके पास है, उसका वही सिद्धांत आपके पास है। तो आज के दिन में ही इसे हम कंप्लीट करने का प्रयास करेंगे। तो पॉलीबियस के संदर्भ में बात करते हैं। पॉलीबियस एक यूनानी राजनीतिक था जिसे मैसिडोनिया पर रोम का अधिकार स्थापित होने पर एक बंधक के रूप में रोम ले आया गया था, यानी कि रोम में लाया गया था। यहाँ उसे 16 वर्ष तक एक बंधक के रूप में रखा गया। आपको पता है कि तत्कालीन समय में दास प्रथा प्रथा अस्तित्व में थी, तो उसी दास के रूप में उसे 16 वर्ष तक एक बंधक के रूप में रखा गया। रोम में रहकर पॉलीबियस ने गहराई से वहाँ की राजनीतिक व्यवस्था का अध्ययन किया और उसके सुसंगठन और स्थिरता को देखकर उसका परम प्रशंसक और समर्थक बन गया। उसने उसके इतिहास को लिखने का निश्चय किया। किसके? रोम के इतिहास को लिखने का निश्चय किया, जिससे कि उन कारणों का पता लगाया जा सके जिनके कारण सिर्फ तिरपन वर्षों में के थोड़े से ही अंतराल में रोम के साम्राज्य का इतना द्रुत विस्तार हो सका। यानी कि जिस समय पॉलीबियस का समय था उस समय रोम अपने चरमोत्कर्ष में था और उस समय उसका विकास काफ़ी तेज़ी से हो रहा था। और सारे विश्व पर उसका नियंत्रण क्या है, स्थापित हो गया था। यानी कि तत्कालीन आपसी आसपास के जितने भी प्रदेश थे उन प्रदेशों पर रोम का क्या है, नियंत्रण स्थापित हो चुका था। उसके द्वारा लिखित रोम का यह इतिहास 40 खंडों में है, यानी कि काफ़ी मोटी पुस्तक उसकी है। इस इतिहास के छः खंडों में उसने शासन व्यवस्थाओं और उसके परिवर्तन चक्र का उल्लेख किया है और उनके उत्थान व पतनों के कारणों का संकेत करते हुए शुद्ध और स्थिर स्थिर शासन व्यवस्था स्थापित करने के लिए किस तरह का संविधान निर्मित किया जाना चाहिए, इसके संबंध में अपने विचार प्रकट किए हैं।
अब हम पॉलीबियस के विचारों को देखेंगे, पर उससे पूर्व आप लोग ध्यान रखें कि पॉलीबियस अरस्तु से काफ़ी अधिक प्रभावित था और उसने लगभग लगभग वैसे ही विचार दिए हैं जैसे कि अरस्तु ने दिए हैं। अगर आप, आपने अरस्तु के विचारों को बहुत ध्यानपूर्वक पढ़ लिया हो तो आपको कोई अंतर करना भी मुश्किल हो जाएगा कि पॉलीबियस का विचार कौन सा है और अरस्तु का विचार कौन सा है। तो देख लीजिए, राज्य की उत्पत्ति के संदर्भ में देखते हैं पहले कि राज्य की उत्पत्ति के संदर्भ में पॉलीबियस ने क्या है कि राज्य की उत्पत्ति के संबंध में पॉलीबियस जो है वो शक्ति सिद्धांत का समर्थक है। उसका मानना है कि बाढ़, अकाल, महामारी, अन्य प्रकार की जो प्राकृतिक आपदाएं होती है उनके कारण क्या है, मानव संख्या बार बार घटती रहती है और जब मानव संख्या घटती है तो उसमें से जो बचे हुए व्यक्ति रहते हैं वो क्या है, आपस में या तो गुटबाजी करते हैं और गुटबाजी करने के पश्चात संघर्ष करते हैं और इस संघर्ष में जो व्यक्ति क्या है शक्तिशाली होता है, जो संगठन शक्तिशाली होता है वो क्या है, शासन स्थापित कर लेता है और इस प्रकार राजतंत्र क्या है, अस्तित्व में आता है। पुनः समझिए कि आपस में संघर्ष होगा, संघर्ष के पास पश्चात जो व्यक्ति विजयी होगा वह क्या है, राजा स्वीकार्य हो जाएगा और राजतंत्र व्यवस्था क्या है, अस्तित्व में आती है। जो न्याय व कर्तव्य के नैतिक विचारों पर क्या होती है, आधारित होती है। यानी कि राजतंत्र क्या है, एक अच्छी व्यवस्था है। लेकिन समय बीतने के साथ साथ राजा न्याय और नैतिकता के पथ से हटकर क्या हो जाता है, एक निरंकुश अधिनायक बन जाता है। फलतः राजतंत्र दूषित होकर क्या है, निरंकुश तंत्र में बदल जाता है। आपने यह अरस्तु के विचारों में भी देखा था, जिसके फलस्वरूप जनता का जीवन क्या है, क्या हो जाएगा, निरंकुश तंत्र में दुखपूर्ण हो जाएगा और जनता इस दुखपूर्ण जीवन से मुक्ति के लिए क्या करेगी, संघर्ष करेगी। तो इस संघर्ष की अवस्था में कुछ जो सद्गुणी कुलीन व्यक्ति होते हैं वो क्या है, इस निरंकुश तंत्र को अंत करने का प्रयास करते हैं और लास्ट में अंत करके कुलीन तंत्र की क्या है, स्थापना करते हैं। और धीरे धीरे कुलीन तंत्र किसमें बदलेगा, सभी जानते हैं, धनिक तंत्र में बदलेगा। और कुछ मुट्ठी भर व्यक्तियों के आगे क्या है, धनिक तंत्र शासन उनका स्थापित हो जाता है और वह धनिक तंत्र अपने हितों में काम करता है। और जनता जब ऐसे शासकों से तंग आ जाती है, धनिक तंत्र के शासकों से, तो उनसे मुक्ति प्राप्त करने के लिए पुनः क्या करेगी, विद्रोह करेगी और सत्ता क्या है, जनता अपने हाथों में ले लेती है, चाहे वो अपने प्रतिनिधियों के माध्यम से शासन कराए, किंतु सत्ता सत्ता क्या है, अपने हाथ में ले लेती है।
और क्या है, सब लोगों के हितों को ध्यान में रखकर शासन का क्या है, संचालन करने लगती है। तब क्या है, लोकतंत्र की स्थापना होती है और धीरे धीरे लोकतंत्र फिर क्या है, भ्रष्ट होगा। और क्या है, भ्रष्ट के बाद वहाँ अरस्तु ने उसको प्रजातंत्र का नाम दिया था, किंतु यहाँ जो पॉलीबियस है उसने इसे भीड़ तंत्र का नाम दिया है कि लोकतंत्र किसमें, भीड़ तंत्र में परिवर्तित हो जाता है। और भीड़ तंत्र में क्या है, फिर जो गिने चुने व्यक्ति शासन में रहते हैं वो अपने हितों में कार्य करते हैं। पुनः क्या है, कोई व्यक्ति नेतृत्वकारी उभर कर आता है और पुनः उनका क्या है, शासक बनता है और पुनः राजतंत्र की स्थापना क्या है, हो जाती है। और राजतंत्र के बाद क्या है, ये प्रक्रिया पुनः चलती रहेगी। तो इसे आप इस डायग्राम से देख सकते हैं कि शासन के दो छह रूप बताए हैं, जिसमें से तीन क्या है, शुद्ध रूप हैं और तीन क्या है, अशुद्ध या दूषित रूप हैं। जो शुद्ध रूप है उसमें राजतंत्र, कुलीन तंत्र और प्रजातंत्र है, और जो दूषित रूप हैं उसमें निरंकुश तंत्र, धनिक तंत्र और भीड़ तंत्र है। तो राजतंत्र सबसे अच्छी शासन व्यवस्था, और जब वो भ्रष्ट हो जाएगी तो निरंकुश तंत्र में बदलेगी। निरंकुश तंत्र के पश्चात फिर कुलीन तंत्र आएगा, कुलीन तंत्र भ्रष्ट होगा तो धनिक तंत्र आएगा, धनिक तंत्र पुनः प्रजातंत्र में बदलेगा डेमोक्रेसी में, और डेमोक्रेसी जब पुनः भ्रष्ट हो जाएगी तो वह किसमें बदलेगी, भीड़ तंत्र में बदलेगी। तो कहीं ना कहीं अरस्तु जैसा ही सिद्धांत है। अरस्तु ने भी जो शासनों का वर्गीकरण का सिद्धांत है उसमें यही बात कही है। तो आपका क्या है, रिवाइज हो चुका होगा। बस अंतिम दो नामों को ध्यान रखिएगा। अरस्तु ने प्रजातंत्र को क्या है, अंत में दिया है और भीड़ तंत्र उसने नहीं बोला है, तो किंतु इसने अंत के दो नामों को परिवर्तित कर दिया है, इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। उसके पश्चात जो ये शासन में परिवर्तन चक्र है इसको समझाते हुए पोलिबियस कहता है कि राजतंत्र से निरंकुश तंत्र, निरंकुश तंत्र से कुलीन तंत्र, कुलीन तंत्र से धनिक तंत्र और धनिक तंत्र से जनतंत्र और जनतंत्र से भीड़ तंत्र क्या है ये, और भीड़ तंत्र से पुनः राजतंत्र की ओर शासन प्रणालियों का मेरे विचारानुसार क्रम चलता रहता है। तो इस कथन को आप ध्यान रखिएगा। पॉलीबियस का क्वेश्चन आता है तो वहाँ इस कथन को अवश्य डालेगा, क्योंकि पॉलीबियस का क्वेश्चन अगर आपके पास एग्जाम में आता है तो यही आएगा कि पॉलीबियस की मिश्रित शासन व्यवस्था को समझाइए, उस पर अभी हम चर्चा करने वाले हैं।
किंतु इस क्रम को, जो ये क्रम है, इसी को समाप्त करने के लिए, जो ये क्रम है वो बार बार चलता रहेगा, इस क्रम को समाप्त करने के लिए ही पॉलीबियस ने क्या है, अपने मिश्रित संविधान का विचार दिया है। इसका मानना है कि शासन व्यवस्थाओं के इस वर्गीकरण को प्रस्तुत करने के बाद पॉलीबियस शासन व्यवस्था में क्या है, स्थिरता लाना चाहता था, क्योंकि ये क्रम बदलता रहेगा और स्थिरता नहीं आ सकती। तो उस स्थिरता को लाने के लिए और इस परिवर्तन चक्र को रोकने के लिए पॉलीबियस एक सुझाव देता है। उसका मानना है कि इस उद्देश्य को प्राप्त करने के लिए जो विभिन्न प्रकार की शासन व्यवस्थाएं हैं और उसमें से जो उत्कृष्ट तत्व हैं, चाहे वो भ्रष्ट हो और चाहे वो शुद्ध शासन व्यवस्थाएं हो, उनके जो अच्छी विशेषताएं हैं उन विशेषताओं का हमको ले लेना चाहिए और उन विशेषताओं को लेने के पश्चात जो शासन तंत्र हमारे पास आएगा उस शासन तंत्र को क्या है, हमें वैसी शासन व्यवस्था का निर्माण करना चाहिए और एक क्या है, मिश्रित शासन व्यवस्था अस्तित्व में आ जाएगी, क्योंकि हमने सारी शासन व्यवस्थाओं के कुछ कुछ विशेषताओं को जो कि उसके गुण हैं उनको ले लिया है, तो एक जो शासन व्यवस्था आएगी उसी शासन व्यवस्था को पॉलीबियस ने मिश्रित शासन व्यवस्था का नाम दिया है। तो वह शासन व्यवस्था हमारे पास आ जाएगी और इसी शासन व्यवस्था को हमको संचालित करनी चाहिए ताकि सारे गुण आ गए हैं तो जो परिवर्तन चक्र है वो रुक जाए और मिश्रित शासन व्यवस्था क्या है, सर्वश्रेष्ठ और स्थायी होगी। क्यों? क्योंकि समस्त गुण उसमें आ गए हैं, सभी प्रकार के अच्छाइयाँ उसमें आ गई है। और वो उसको कुछ उदाहरण के माध्यम से समझाता है। वह रोम के शासन व्यवस्था को उदाहरण देता है और मानता है कि उसके स्थायी रहने का कारण उसमें तीनों कौन कौन सी, राजतंत्र, कुलीन तंत्र और जनतंत्र, जो कि शासन की शुद्ध रूप हैं, इनकी विशेषताओं का क्या है, समावेश होना है, तभी वो क्या है, स्थायी बना हुआ है। और उस समय की जो रोमन शासन व्यवस्था थी वो क्या थी, प्रधान संस्थाओं कौंसुल, सीनेट और असेंबली या जन परिषद परिषद में इन तीनों व्यवस्थाओं की क्या थी, प्रमुख विशेषताएं पाई जाती थी। ये कुछ तत्कालीन पद हैं और प्रक्रियाएं हैं, तो ये सारी व्यवस्थाएं उस समय पाई जाती थी। कौंसुल राजतंत्र के, सीनेट कुलीन तंत्र के, कौंसुल है कौंसिल होना चाहिए, कौंसिल राजतंत्र के, सीनेट कुलीन तंत्र के और असेंबली क्या है, जनतंत्र के तत्वों को क्या है, प्रतिनिधित्व करती है। तो इस प्रकार पॉलीबियस ने क्या है, रोम के शासन तंत्र में इन तीनों विशेषताओं का समावेश और मिश्रण पाया, जिसके कारण ही क्या है, रोम अपने गौरव को प्राप्त कर सका था। उसका मानना था कि रोम में जो शासन के उच्च विशुद्ध शुद्ध रूप हैं, उन शुद्ध रूपों की समस्त विशेषताएं हैं, इसलिए वो क्या है, अपने अस्तित्व को बचाए रखा है। तो मिश्रित संविधान के सिद्धांत और व्यवहार के साथ रोम के संविधान में प्रतिरोध और संतुलन, check and balance. Check and balance का अर्थ होता है, जैसे आप जानते होंगे शासन के तीन अंग होते हैं, व्यवस्थापिका, कार्यपालिका और न्यायपालिका सरकार के अंग होते हैं। तो उन तीनों में क्या है, प्रतिरोध और संतुलन, यानी कि एक दूसरे का विरोध भी कर सके और एक दूसरे को संतुलन, संतुलन यानी कि एक दूसरे पे नियंत्रण भी रख सके। तो एक दूसरे पे नियंत्रण भी रखे और एक दूसरे को चेक भी करती रही। जैसे व्यवस्थापिका कानून बनाती है तो कानून उसी प्रकार व्यवस्थापिका ने सही कानून बनाया या नहीं बनाया, न्यायपालिका उसकी जांच करती है, तो क्या है, चेक करती रहती है। और संतुलन व्यवस्थापिका के अलग लोग होते हैं, न्यायपालिका के अलग होते हैं। व्यवस्थापिका गलत कार्य करती है तो न्यायपालिका व्यवस्थापिका को भी दंड दे सकती है। तो ये चेक एंड बैलेंस का सिस्टम क्या है, तीनों ही सरकार के तीनों अंगों में चलता रहता है। तो इस सिद्धांत का समावेश उसने माना रोम की शासन व्यवस्था में, और उसके अनुसार कौंसुल, सीनेट और जनसभाएं क्या है, कुछ सीमा तक एक दूसरे पर अपनी शक्ति के प्रयोग के लिए निर्भर रहती है, जिससे कि वे निरंकुश होकर शासन व्यवस्था को दूषित नहीं बना सकती है। पोलिबियस के समय में रोम की गणतंत्रात्मक शासन प्रणाली में कौंसुल सर्वोच्च सैनिक तथा प्रशासनिक शक्ति का उपयोग करते थे। कौंसिल यानी कि जो सर्वोच्च पद था उसको कौंसुल कहा करते थे। सीनेट वित्त का नियंत्रण एवं न्यायिक कार्य करती थी। सीनेट आपका वर्तमान में जो व्यवस्थापिका के कार्य हैं उसको भी देखती थी और न्याय का कार्य भी वही करती थी। और जो जनसभाओं के अधिकारियों का निर्वाचन था, विधायी कार्य, युद्ध तथा संधि संबंधी जितने भी निर्णय थे वो कार्य भी क्या है, सीनेट करती थी। किंतु इनमें से कोई भी संस्था संस्था जो है वो क्या है, स्वतंत्रता पूर्वक बिना दूसरी संस्था द्वारा बाधा डाले हुए अपने कार्य स्वेच्छाचारिता पूर्वक ढंग से करने में समर्थ नहीं थी। यानी कि एक दूसरे को क्या है, ये बैलेंस भी करते रहते थे। वो ऐसा नहीं है कि कोई भी संस्था अपना स्वतंत्र रूप से कार्य कर रही हो, उस पर दूसरी संस्था का भी क्या है, नियंत्रण रहता था। और इसका परिणाम क्या होता था कि शासन व्यवस्था के जो दूषित होने या किसी एक प्रकार के तंत्र में परिवर्तित होने का जो खतरा रहता था वह क्या है, समाप्त हो गया था। तो इस शासन के ये तीनों अंग एक दूसरे को स्वेच्छाचारी बनाने से रोकते थे। यदि कौंसुल अपनी शक्ति का दुरुपयोग करके स्वेच्छाचारी बनने का प्रयास करते तो सीनेट उसको क्या करती थी, नियंत्रित करती थी। यह मैं आपको समझा चुका हूँ कि तीनों ही जो कौंसिल, सीनेट, ये तीनों ही अंग थे, एक दूसरे को क्या है, नियंत्रित करते थे।
तो आपने देखा जो पॉलीबियस का मिश्रित संविधान या मिश्रित सरकार का सिद्धांत है उसको आपने समझा। तो कहीं ना कहीं बहुत सरल सिद्धांत है कि सभी प्रकार की जो शासन व्यवस्थाएं हैं उनका जो शुद्ध रूप है उनके आप गुणों को ले लो और उनके गुणों को लेकर क्या है आप एक मिश्रित संविधान का निर्माण कर दो, तो वही क्या है मिश्रित शासन प्रणाली है। तो मेरा ख्याल है बहुत इजी है और छोटा सा टॉपिक आज का था। इसके अंत में योगदान को देख लेते हैं। इसको यो, ये जो पॉलीबियस है उसके योगदान को देखते हुए यह कहा जा सकता है, सेवाइन का कथन है कि पॉलीबियस ने, सेवाइन का कथन है कि पॉलीबियस ने मिश्रित शासन व्यवस्था को प्रतिरोध और संतुलन की पद्धति का वह रूप प्रदान किया जो मॉन्टेस्क्यू तथा संयुक्त राज्य अमेरिका के संविधान निर्माताओं को प्राप्त हुआ। तो पॉलीबियस ने रोम क्या है मिश्रित शासन व्यवस्था को प्रतिरोध और संतुलन, चेक एंड बैलेंस का जो सिद्धांत है वो मॉन्टेस्क्यू का है और संयुक्त राज्य अमेरिका के संविधान के संदर्भ में दिया गया था। तो उसने भी क्या है रोम के संदर्भ में यह सिद्धांत दिया है। और इसी तरह मैक्सी का कथन है कि पॉलीबियस का नाम प्रसिद्ध प्रतिरोध एवं संतुलन के सिद्धांत को पूर्णतया तथा औपचारिक रूप से सर्वप्रथम व्यक्त करने वाले विचारक के रूप में स्मरणीय है। भले ही चेक एंड बैलेंस का जो सिद्धांत है उसका पिता मॉन्टेस्क्यू को माना जाता है, किंतु मैक्सी का मानना है, मैक्सी एक विचारक हुए हैं, उनका मानना है कि जो ये प्रतिरोध और संतुलन का सिद्धांत है कहीं ना कहीं मॉन्टेस्क्यू से पूर्व पॉलीबियस इस सिद्धांत को दे चुके थे। तो अंत में पॉलीबियस द्वारा प्रतिपादित राज्य के तीनों अंग में शक्ति संतुलन के सिद्धांत का मध्य युग और आधुनिक युग के राजनीतिक चिंतन पर गहरा प्रभाव पड़ा। संत Thomas Aquinas, John Locke, Montesquieu, Jefferson आदि राजनीतिक चिंतकों ने क्या है इनसे प्रेरणा ग्रहण करके इस सिद्धांत को सैद्धांतिक और व्यवहारिक दृष्टि से प्रयोगशील बनाने में अपना योगदान दिया। तो आज का टॉपिक प्लस पॉलीबियस भी स्वतः में समाप्त, क्योंकि पॉलीबियस का आपके पास केवल एक ही सिद्धांत है। तो मुझे आशा ही नहीं, उम्मीद है कि आपको आज की कक्षा पसंद आई होगी और आप लोगों के समझ में भी आई होगी, क्योंकि कहीं छात्र छात्राओं ने कहा था कि आप बहुत तेज़ी के साथ बोलते हैं जिससे हम शब्दों को पकड़ नहीं पाते हैं। तो मैं प्रयास कर रहा हूँ कि अपनी वाणियों को थोड़ा धीरे धीरे संतुलित तरीके से बोलने का प्रयास करूँ। तो कोशिश है अभी, और आपको कैसा लग रहा है बताते चलें। और आपको अगर ठीक लग रहा है तो अगर वीडियो अच्छे बन रहे हैं, आपके समझ में आ रहे हैं, तो वीडियोस को लाइक करना ना भूलें और शेयर करना भी ना भूलें। आप लोग हमसे जुड़े हुए हैं, आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद।